हेलो स्टूडेंट्स, सो एक बार फिर हम आज अपना नया वीडियो लेकर आ रहे हैं आपके सामने। तो स्क्रीन्स पर आप देख ही सकते हैं कि आज का जो टॉपिक है हमारा वो है artificial propagation of plants. Okay, so last video में हमने करा था थर्ड चैप्टर स्टार्ट। तो थर्ड चैप्टर है हमारा how do organisms reproduce. Okay, so organisms कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, तो उसमें हमने पढ़ा था दो टाइप्स की रिप्रोडक्शन होती है, सेक्सुअल एंड असेक्सुअल। तो सबसे पहले हमने असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में इंट्रो लिया था, फिर उसके डिफरेंट टाइप्स क्या थे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के, सिक्स टाइप्स हमने पढ़े थे, जिसमें फिजन था, फ्रेगमेंटेशन था, उसके बाद हमारे पास बडिंग था ना, और साथ के साथ वेजिटेटिव प्रोपागेशन था और स्पोर फॉर्मेशन था। ठीक है, तो आई होप कि आपको बड़े अच्छे से ये सारे के सारे सिक्स जो उसके टाइप्स थे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के वो समझ में आए होंगे। तो आज हम जो है वेजिटेटिव प्रोपागेशन हमने करा था, अब वो वेजिटेटिव प्रोपागेशन जो हमने करा था वो नेचुरल था। अब आर्टिफिशियली भी हमने जो है वेजिटेटिव प्रोपागेशन को हमने आर्टिफिशियली जो है उसका एडवांटेज लिया है। तो अब आर्टिफिशियल मतलब कि लैब्स में हमने वेजिटेटिव प्रोपागेशन के थ्रू जो है वो प्लांट्स को रिप्रोड्यूस किया है, तो ये भी असेक्सुअल का ही एक टाइप आ जाता है। ठीक है, तो अब देखते हैं कि एक्चुअल में artificial propagation है क्या। तो ये एक प्रोसेस है जिसमें हम प्लांट्स ग्रो करते हैं और एक प्लांट से हम नया प्लांट जो है वो बनाते हैं। कई, क्योंकि एक प्लांट से कई सारे प्लांट्स हम जो है वो बना सकते हैं, लेकिन ये क्या है, मैन मेड है, तो तभी हम इसको जो है वो artificial propagation of plants बोल देते हैं। तो इसमें जो है मेनली हम आर्टिफिशियल मेथड्स जो है वो अपनी क्रॉप की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए जो है वो करते हैं। तो जैसे अब वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, फ्लावर्स हैं, तो इनकी प्रोडक्टिविटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है इस artificial propagation से। तो इसमें तीन टाइप्स के हमारे पास artificial propagation method आते हैं। तो फर्स्ट है कटिंग, सेकेंड है लेयरिंग, थर्ड है ग्राफ्टिंग। तो सबसे पहले हम करेंगे कटिंग। तो कटिंग मेथड में क्या है कि कटिंग में एक छोटा सा पार्ट जो है वो प्लांट का हम कट करते हैं, ठीक है, और फिर हम उससे नया प्लांट उगाते हैं। तो अब काटा है हमने एक छोटा सा पार्ट, तभी हम इसको मेथड को कटिंग बोल देते हैं। तो ये देखो, हम काटेंगे पार्ट कौन सा, ठीक है, जिसमें स्मॉल मतलब कि छोटा सा बड जो है वो निकलने वाला हो। तो हमने देखा कि स्टेम जो है, एक जो स्टेम पार्ट लिया हमने, तो स्टेम में जो है जो बड निकल रही थी, मतलब पतले से निकल रहे थे, आपने देखा, तो वहाँ से अब आपने उसको काट दिया और फिर आपने क्या किया, उसको मिट्टी में लगा दिया, ठीक है। और फिर वो जो है धीरे धीरे हम उसको नरिश भी करेंगे प्रॉपर, ये नहीं है कि बस लगा के छोड़ दिया उसको भूल गए, नहीं, वो जो वाटर न्यूट्रिएंट्स चाहिए वो तो सब कुछ उसको देना ही पड़ेगा हमें, ठीक है। और दिया तो हमने देखा कि वो बर्ड से जो है वो शूट जो है वो निकलनी स्टार्ट हो गई, शूट से लीव्स वगैरह सब कुछ निकला और धीरे धीरे जो है वो प्लांट जो है वो पूरा का पूरा उस कटिंग से जो है वो हमारे पास एक पूरा डेवलप हो गया प्लांट, ठीक है। तो आपको कुछ याद भी आया होगा कि हम कौन-कौन से प्लांट्स जो हैं वो ऐसे कटिंग मेथड से लगाते हैं। तो आप देख सकते हैं बोगनविलिया, ठीक है, रोज़ सबसे इम्पोर्टेंट जो आपके घरों में भी है कि आप स्टेम काट के लेके आते हैं ना गुलाब की, तो वो आप लगाते हैं तो वहाँ से एक नया गुलाब जो है वो निकल जाता है। बोगनविलिया फ्लावर्स भी हम लगाते हैं, ठीक है। क्रिसैन क्रिसैंथम जो है वो भी लगाते हैं, ग्रेप्स भी ऐसे ही लगता है, शुगर केन आप देख सकते हैं कईयों के घरों में लगता भी होगा खेतों में शुगर केन। बनाना का भी हम ऐसे काट के लगा सकते हैं इस टाइम, और कैक्टस का भी आप देखते हैं ना, कैक्टस काट के लेके आते हैं और लगा देते हैं। एलोवेरा का भी आप ऐसे ही लगाते हो ना, ठीक है। तो ये कुछ प्लांट्स जो हैं वो हम देख इनकी अपने घरों में जो है वो कटिंग मेथड से लगा सकते हैं। तो इसमें कोई पूरा का पूरा सीड की ज़रूरत नहीं पड़ी है, कोई इसमें जो है स्टेम के यानी कि ये पूरा प्लांट हमें लगाना पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं है। बस एक छोटा सा स्टेम पार्ट जो है वो हमने काटा और हमने उससे एक पूरा प्लांट जो है वो हमारे पास लग कर आ गया, ठीक है। सेकंड आता है लेयरिंग। तो लेयरिंग, लेयरिंग में क्या है कि मेथड में क्या है कि जो प्लांट लगा हुआ है, ठीक है, जैसे अभी ये प्लांट है तो प्लांट लगा है, अब प्लांट के हमने क्या किया कि साइड से जो है एक स्टेम ली, उस स्टेम को जो है वो हमने ब्रांच को, सॉरी, हमने एक ब्रांच को लिया और उसके सेंटर से हमने उसको मिट्टी में दबा दिया और दूसरा हिस्सा एक प्लांट एक तरफ से उसका मेन प्लांट बॉडी से जुड़ा हुआ है और दूसरा हिस्सा क्या हुआ कि मिट्टी के बाहर रखा, ठीक है। तो फिर उसके बाद आपने देखा कि धीरे धीरे वो जो है ब्रांच जो है वो जो हमने मिट्टी में दबाई थी तो वहाँ से जो है वहाँ से रूट्स निकल जाएंगी और फिर आप देखोगे कि यहाँ से भी नए प्लांट्स से जो है वो लीव्स वगैरह निकलनी स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो आप देखोगे कि यहाँ से वो यहाँ ये जब यहाँ पर आपकी लीफ वगैरह निकलनी स्टार्ट हो जाएंगी ना तो आपको पता लग जाएगा कि ये एक नया प्लांट जो है वो बनना शुरू हो गया है। तो तब आपने यहाँ से मेन प्लांट बॉडी से इसको काट देना है, ठीक है। तो ये हमारे पास कौन सा मेथड आ गया, लीव सॉरी लेयरिंग। तो लेयरिंग में क्या किया, सिंपल एक ब्रांच का पीस जो है प्लांट का ब्रांच को के पीस को हमने कवर्ड कर दिया, ठीक है, और फिर उसको पानी वगैरह प्रॉपर दिया, क्योंकि प्लांट को दोगे तो अपने आप ही जो है वो हो जा, इनकी बाहर रखना है हमने। टिप उसकी हमने जो है वो क्या कर दी, एक्सपोज रखी ग्राउंड की तरफ, तो उसकी टिप से जो है नए प्लांट्स लीव्स जो है वो स्टार्ट हो जाएँगे। तो जब आपको देख, देखा कि नया प्लांट जो है वो वहाँ से ग्रो करना स्टार्ट हो गया, आपने मेन प्लांट बॉडी से उसको काट देना है, ठीक है। तो इस तरह से लेयरिंग जो है वो हमारे पास मेथड से हम कौन-कौन से लगा सकते हैं। जैस्मिन फ्लावर है, स्ट्रॉबेरी है, ठीक है, रास्पबेरी है, लेमन है, गुआवा है, हिबिस्कस मतलब चाइना रोज़ है, बोगनविलिया कटिंग से भी होता है, लेयरिंग से भी होता है, और कई सारे ऑर्नामेंटल प्लांट्स जो हैं वो हम इस मेथड से, लेयरिंग मेथड से लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है ग्राफ्टिंग। तो ग्राफ्टिंग में क्या है, ग्राफ्टिंग एक ऐसा मेथड है जिसमें एक स्टेम को जो है, मतलब कि दो डिफरेंट प्लांट्स की स्टेम्स को हम ज्वाइन करते हैं और वो एक नया प्लांट बन के हमारे सिंगल, हमारे सामने आता है, एक सिंगल प्लांट बन के। तो इसमें दो स्टेम्स हैं हमारे पास, हमने जिनको काटा है। जो स्टेम जो है जिसमें रूट्स लगी हुई हैं, ठीक है, उसको हम स्टॉक कहते हैं। देखो ये है स्टेम ऑलरेडी लगी हुई है, ये इसके रूट्स है, ये ज़मीन में पहले से ही लगी हुई है, तो यहाँ से हमने इसको काटा, ठीक है, तो ये हमारे पास हो गया स्टॉक। और दूसरी ब्रांच हमारे पास जो हम दूसरे प्लांट की काट कर लगाएँगे उसको हम बोलते हैं सीजन, ठीक है। तो ये है हमारा। तो इसको ना थोड़ा तिरछा काटना है, जब भी हमने काटना है स्लैंटिंग कट्स में काटना है हमने, ठीक है। तो फिर उसको हमने जो है दोनों को फिर क्या किया हमने एकदम से उसकी कैम्बियम रिंग्स, मतलब कैम्बियम पढ़ा था ना आपने, जाइलम फ्लोएम वाली जो रिंग्स बनी होती है ना, इसमें कैम्बियम रिंग्स जो बनी है उन वो ना थोड़ा देख कर लगाना है कि बिल्कुल एक दूसरे के साथ जो है वो थोड़ा ज्वाइन करें, ताकि बाद में कंडक्शन जो है वाटर की, मिनरल्स की एक स्टॉक से सीजन की तरफ जो है वो प्रॉपर आ सके, ठीक है। तो हमने इनको ज्वाइन किया और फिर उसके बाद हमने उसके जो है वो हमने बिल्कुल उसको प्रॉपर जो है वो ग्राफ इनकी कवर अप कर दिया, ताकि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन वगैरह जो है वो उसके आसपास ना आ सके। कपड़े से बाँध दिया या पॉलीथीन शीट से लगा दिया ना, चाहे टेप वगैरह लगा दो, ताकि कोई भी बैक्टीरिया फंगस वगैरह जो है यहाँ से ना जा सके, ठीक है। और फिर हम प्रॉपर इसको जो है वो नरिश करते जाएँगे, पानी वगैरह देते जाएँगे। तो धीरे धीरे हम देखेंगे कि जो स्टॉक और सीज़न है डिफरेंट प्लांट्स की थी, लेकिन फिर उसमें से प्लांट्स में से लीव्स वगैरह निकलनी स्टार्ट हो गई हैं और वो एक प्लांट जो है वो बन चुका है, उसमें से भी वैसे ही लीव्स, फ्लावर्स, फ्रूट्स वगैरह निकलनी स्टार्ट हो गई हैं, ठीक है। तो ग्राफ्टिंग जो है वो किस कारण, कि किसके लिए यूज़ है कि फ्रूट की जो ब्रीड है, ठीक है, मतलब कि अच्छी जिसकी क्वालिटी है, तो उसमें जो है ये हेल्पफुल करता है। तो एप्पल हो गया, पीच, एप्रिकोट, पियर ट्रीज़, इन सभी में जो है वो ग्राफ्टिंग, ग्राफ्टिंग से जो है वो कल्टीवेशन जो है वो की जाती है, ठीक है। तो एडवांटेजेस ग्राफ्टिंग के क्या है?
तो डिज़ायरेबल करेक्टर्स जो हैं हमारे पास प्लांट के, कि इसका फ्रूट जो है वो अच्छा लगता है, ठीक है? तो हम जो है दो फ्रूट्स या फ्लावर्स के कम्बिनेशन को हम ज्वाइन कर सकते हैं। सेकंड इसमें क्या है कि छोटे से प्लांट में ही प्लांट जल्दी ही फ्रूट्स और फ्लावर्स जो है वो लगने शुरू हो जाते हैं। और इसका नेक्स्ट हमारे पास है कि कई सारी वैरायटीज़ जो है वो हम एक ही प्लांट पर, जैसे अब कई बार देखते हैं ना कि रेड वाइट एक ही प्लांट में जो है रोज़ में लगे होते हैं। डिफरेंट रोजेज़ में रेड भी है वाइट भी है, फिर उस पर यानी कि पिंक कलर आ गया। तो एक ही प्लांट में डिफरेंट वैरायटीज़ जो है वो हम देख सकते हैं, ठीक है? तो ग्राफ्टिंग से जो है वो सीडलेस फ्रूट्स के लिए बहुत अच्छी है मतलब कि वे कई इनकी सीडलेस के हैं प्लांट्स वो सीड नहीं प्रोड्यूस कर सकते तो उसमें ग्राफ्टिंग से जो है वो हम डिफरेंट फ्रूट्स जो है बिना सीड्स के जो है वो लगा सकते हैं। तो artifical propagation जो है वो मेनली जो है इनकी सीडलेस प्लांट्स में ज़्यादा अच्छे इनकी वो करते हैं यूज़ लेकिन फिर भी जो है वो हम दूसरे सीड वाले प्लांट्स में भी यूज़ कर लेते हैं। तो इसमें जो है मेनली artifical propagation हम किसमें करते हैं? बनाना में। पाइन हो गया ऑरेंज हो गया ग्रेप्स हो गया और रोज़ हो गया। ठीक है रोज़ का तो मैंने अभी आपको बता ही दिया ना। तो एडवांटेजेस artifical propagation के क्या है? नया प्लांट जो है वो प्रोड्यूस होता है। artifical propagation से वो बिल्कुल पेरेंट प्लांट की तरह होता है और उसमें डिज़ायरेबल करेक्टर्स होते हैं जो हमें चाहिए करेक्टर डिज़ायर्ड मतलब कि हमारी इच्छा के अनुसार उसमें करेक्टर्स जो है वो हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो इसमें जो है बिना सीड से सीड से क्योंकि टाइम लगता है साल साल लग जाते हैं, छोटा सा प्लांट निकलेगा, फिर वो बड़ा होगा तो टाइम लगेगा, लेकिन हम इससे जो है वो बिना टाइम के, ठीक है, कम टाइम में हम जो है वो जल्दी फ्रूट्स वगैरह ले सकते हैं, ग्रो ग्रो कर सकते हैं। तो इसमें जो है इसमें प्लांट को कम अटेंशन भी चाहिए और जल्दी ही इसका टाइम जो है वो हमारे पास आ जाता है, मतलब कि हमारे पास जल्दी ये मैच्योर हो जाती है क्रॉप्स। और साथ के साथ जो है artifical propagation में सिर्फ एक ही पेरेंट की ज़रूरत होती है, क्योंकि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है ये, और इसमें सीडलेस प्लांट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिटेड है, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास आता है tissue culture. तो ये भी एक तरह का असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ही है, लेकिन ये आर्टिफिशियल है क्योंकि हम इसको लैब में जो है स्टार्ट करते हैं इस टेक्निक को, फिर उसके बाद प्लांट जो है वो लैब से बनकर हमारे पास हम उसको लगा सकते हैं अपने क्रॉप्स में, सॉरी अपनी फील्ड्स में, ठीक है। तो tissue culture एक्चुअल में है क्या? टिश्यू आपने सुना है ना, सेल है, सेल डिवाइड होकर क्या बनाते हैं, टिश्यूज़ बनाते हैं, ठीक है। नाइन्थ में पढ़ा था ना आप लोगों ने। तो अब tissue culture में आते हैं। तो tissue culture क्या है कि नए प्लांट को हमने बनाना है, प्लांट का एक छोटा सा सेल ले लो चाहे टिश्यू ले लो, ठीक है, इतना बारीक सा छोटा सा सेल निकालना है और टिश्यू निकालना है और उसको हम जो है वो लैब्स में जो है एक ग्रोथ मीडियम, ग्रोथ मीडियम मतलब लिक्विड है जिसमें हार्मोन्स वगैरह प्लांट की ग्रोथ के लिए सब कुछ हमारे पास लैब में बनाया हुआ है, ठीक है, लिक्विड्स वगैरह जेली टाइप है, तो वो सारा उसको हम लैब्स में जो है डिवेल्प करते हैं और उसको छोटे छोटे से प्लांटलेट्स से बनाकर जो है वो हम फिर अपने खेतों में लगा सकते हैं। तो प्लांट्स को, प्लांट के टिश्यू या प्लांट्स के सेल से जब हम प्लांट्स को ग्रो करते हैं, उगाते हैं, तो उस प्रोडक्शन को हम क्या बोल देते हैं, tissue culture बोल देते हैं। तो इसमें जेली जो हम यूज़ करते हैं ना, जेली करते हैं, जेली मतलब अगर अगर वो आपने देखा है ना मार्केट में हम लेकर आते हैं, अब छोटी छोटी सी की दाने टाइप मिलते हैं, तो अगर हम उसको पानी में डाल देते हैं तो वो फूल जाते हैं, ठीक है। तो वो फिर हम अपने डेकोरेशन में यूज़ करते हैं ना, अलग अलग रंग के आते हैं, वो एक्चुअल में क्या है उसको हम अगर बोलते हैं जेली। तो वो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, प्लांट न्यूट्रिएंट्स उसमें। तो अगर हम प्लांट में उसको डालेंगे ना तो वो गमले वगैरह में, तो हम प्लांट्स बड़े अच्छे से ग्रो करते हैं उससे, ठीक है। तो प्लांट्स हार्मोन्स होते हैं उसमें, प्लांट न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो उससे प्लांट जो है ये tissue culture में हेल्प करता है ये, ठीक है। तो अब tissue culture में क्या होता है एक्चुअल में, tissue culture में ये देखो हमने क्या किया, प्लांट का एक छोटा सा पार्ट जो है, सेल जो है वो हमने निकाला, ठीक है। वो निकाल के हमने माइक्रोस्कोप की हेल्प से निकलेगा वो पार्ट, छोटा सा पार्ट, तो वहाँ से हमने निकाला और निकाल कर हमने क्या किया, उसको आर्टिफिशियल मीडियम में, जिसको हम जेली बोल रहे हैं यहाँ पर, उस जेली में क्या है, न्यूट्रिएंट्स हैं और प्लांट्स, प्लांट हार्मोन्स हैं, उसमें हमने जो है उसको डाल दिया। तो वहाँ पर डालकर वो जो है वो अब हार्मोन्स मिल रहे हैं उसको, ग्रोथ का मीडियम मिल रहा है, तो वहाँ पर उस वो बड़ी जल्दी से ग्रो करेगा। और ना सेल का एक छोटा सा बॉल टाइप लगा लो, या डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग जगह पर कई सारे सेल, इनकी सेल्स का एक मास सा पूरा बन जाएगा, उसको हम बोलते हैं कैलस, ठीक है। तो जब जैसे वो कैलस बनेगा तो कैलस को जो है फिर उस कैलस को हम जो है दूसरे प्लेट में जो है निकालेंगे, जहाँ पर दूसरी जेली होगी उसमें भी प्लांट हार्मोन्स होंगे। तो वहाँ पर क्या करेगा, ये कैलस जो है वो रूट्स डेवलप करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। फिर हमने उस कैलस को जहाँ पर रूट्स बन गई थी जिनकी, उसको हमने फिर एक जेली में डाला, तीसरी जेली में, जिसमें प्लांट हार्मोन्स हैं, और वो भी जो है अब शूट मतलब स्टेम निकालना शुरू कर देगा, ठीक है। अब रूट्स भी बन गई, अब उसकी शूट्स भी बन गई, मतलब स्टेम भी बन गई। अब इसको हम क्या बोलते हैं, प्लांटलेट्स, जिसको हम पनीरी बोलते हैं ना, प्याज की पनीरी हम खेतों में लगाते हैं, तो एक्चुअल में वो ऐसे जो है वो ग्रो कर सकते हैं हम, ठीक है। और फिर वो छोटे छोटे से प्लांट जो है वो हमें मार्केट में मिलते हैं और हम जाकर वो अपने खेतों में लगा लेते हैं। तो अब वो टाइनी प्लांटलेट्स जो हैं ओरिजिनल एक क्या बन गए, प्लांट्स बन गए। और ये प्लांट्स जो हैं वो फिर किस किससे बने, एक्चुअल में टिश्यू से बने, ठीक है। और ये प्लांटलेट्स जो है वो फिर हम गमले में, मिट्टी में, खेतों में कहीं भी हम जो है वो लगा सकते हैं उसके अकॉर्डिंग कि कौन सा प्लांट है ये। तो जैसे अब ऑर्नामेंटल प्लांट्स हैं ना, जैसे ऑर्किड्स हैं, फ्लावर्स वगैरह, डाइलिया हो गया, कार्नेशन हो गया, क्रिस्मेन क्रिस्नेंथम हो गया, तो इनको जो है वो हम tissue culture की टेक्निक से जो है वो हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो एडवांटेजेस क्या है tissue culture के कि ये बहुत फास्ट टेक्निक है, कई कि छोटे से प्लांट टिश्यू से हम हज़ारों प्लांटलेट्स जो है वो बना सकते हैं कुछ ही हफ्तों में। ये जो है हमें डिजीज़ फ्री प्लांट, क्योंकि अब हम टिश्यू निकालेंगे तो ऑफकोर्स जिसमें कोई डिजीज़ नहीं होगी, ठीक है, तो डिजीज़ फ्री प्लांट्स हम हमारे प्रोड्यूस होंगे। साथ के साथ जो है पूरा साल हम कभी भी इसको जो है वो कर सकते हैं, क्योंकि हमने लैब में ही करना है ये। और इसके लिए थोड़ी सी जगह चाहिए, देखो एक छोटी सी प्लेट में ही हमने कर दिया, कटोरी में कर दिया, कितनी जगह ली इसने, तो इसके लिए जो है जगह भी जो है बहुत कम चाहिए। तो अभी तो ये प्लांट्स की बात थी। तो क्या अब है क्वेश्चन कि ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो भी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन से एग्जैक्ट कॉपी बना सकते हैं। तो अब एक्चुअल में क्या है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो genetically identical same offspring, offspring बताया था ना कि जो नए सेल्स बनते हैं वो हमारे पास ऑफस्प्रिंग्स होते हैं। तो जेनेटिकली वेरिएशन जो है वो किस कारण आता है, डीएनए पढ़ा है ना, डाई डीएनए क्या है, डाई न्यूक्लिक एसिड वगैरह जो हमारा डाई जो हमने करा था कि डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, ठीक है ना, फुल फॉर्म आ जाती है वन मार्क में ये। सो, ये डीएनए जो है उसकी रेप्लिकेशन मतलब डीएनए ही अपनी तरह डिवाइड होकर अपनी तरह का एक कॉपी जो है वो बनाएगा, उसको हम डीएनए रेप्लिकेशन बोलते हैं। ये आगे आप करोगे। तो ये मटेरियल जेनेटिक मटेरियल है जिसमें जे, हमारी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती है वो डीएनए में होती है। तो सेल जो है वो हमने लिया, डीएनए वहाँ पर रेप्लिकेट करा, रेप्लिकेट करके दो डीएनए बना दिए उसने, उधर हमारी सेल वॉल भी जो है सेल मेम्ब्रेन भी डिवाइड हो गई, ठीक है, और न्यूक्लियस भी डिवाइड हो गया, और फिर उसने दो डोटर न्यूक्लियस बना दिए। तो ये हमारे पास असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक्चुअल में आता है। तो नए ऑर्गेनिज्म जो है वो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन से जो है वो जब बनते हैं हम उनको क्या बोल देते हैं, क्लोन्स बोल देते हैं। तो इसमें डीएनए जो है वो सेम होगा जैसे पेरेंट्स होंगे, मतलब पेरेंट्स और फादर सॉरी पेरेंट्स और बच्चों में जो है वो कोई भी पेरेंट्स नहीं बोल सकते क्योंकि सिंगल पेरेंट्स से बनना है ना असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो पेरेंट सिंगल पेरेंट्स से जो है वो जब बनेगा असेक्सुअली तो उसको हम क्लोन बोलते हैं। तो इसमें जो है जैसे हाइड्रा था, पैरामीशियम था, ठीक है, एमीबा था, ये सारे के सारे जो है वो सिंगल पेरेंट से बने थे असेक्सुअली, तो वो सारे के सारे हमारे पास क्या हो गए, जेनेटिकली क्लोन हो गए, ठीक है? तो ऑर्गेनिजम्स में ट्राई किया था 1997 में, ये आपने पढ़ा था, उसमें एट्थ क्लास में पढ़ा था कि शीप एक भेड़ बनाई थी जिसका नाम था डॉली, ठीक है? तो एनिमल क्लोन जो है वो फ़र्स्ट टाइम बना था 1997 में तो जेनेटिकली आइडेंटिकल था और इसको हमने बोल दिया क्लोनिंग हो गया। तो डीएनए में भी जो कहते हैं असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी हल्की सी वेरिएशन होती है। सिंपल है कि कोई भी बायोकेमिकल रिएक्शन है वो पूरा सेम रिजल्ट नहीं देता है कि अगर हमारे पास दो सेल्स बन रहे हैं तो वो एग्जैक्टली सेम नहीं होंगे, उसमें point zero zero one percent कहीं ना कहीं जो है वो कुछ चेंज होगा, ठीक है? तो वो जो है चेंज होके जो वैसे तो सभी इनकी सेम होंगे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन से, लेकिन हल्की सी, बिल्कुल हल्की सी उसमें जो है वो वेरिएशन जो है वो हमें देखने को मिलेगी। तो इम्पोर्टेंस क्या है इस डीएनए रेप्लिकेशन का? तो सिंपल सा बात, सिंपल सी बात समझाती हूँ, एग्जांपल लो। मान लो कि डीएनए रेप्लिकेशन नहीं होता, डीएनए वेरिएशन नहीं करता है, तो क्या है, मान लो कि कोई सूखा पड़ गया या फिर बाढ़ आ गई, कुछ भी इनकी आ, आ, कोई ड्रास्टिक कंडीशन हुआ, ऐसा सूखा पड़ गया, टेम्परेचर ज़्यादा हुआ, तो क्या होगा, वो सारे के सारे प्लांट्स मर जाएँगे, ठीक है? वो प्लांट्स मर गए सारे, तो अब उसके जैसा दूसरा प्लांट नॉर्मल कंडीशंस में हम कैसे उगाएँगे? नहीं उगा पाएँगे ना जब हमारे पास उसका कुछ बचा ही नहीं है। तो अगर थोड़ी सी वेरिएशन इसमें डीएनए में होती गई, तो मान लो कि एक प्लांट जो है वो ऐसा था कि जो पानी की कमी में उग सकता था, पानी की कमी में रह सकता था, बाकी प्लांट्स जो हैं उसमें वो नहीं था। जो डीएनए थोड़ा थोड़ा चेंज होता गया उसके कारण वो एक प्लांट जो है वो ज़िंदा रह गया, बाकी मर गए। तो जैसे ही उसको पानी मिला, नॉर्मल कंडीशंस मिली, वो हल्का हल्का जो है वो ग्रो करता गया और फिर उससे जो है वो कई सारे प्लांट्स बन गए। और इस तरह से जो नए प्लांट्स बने वो भी क्या हुआ, अपने आप को डिवेल्प कर सके उस कंडीशन में, ठीक है। तो फिर डीएनए की इम्पोर्टेंस यही है वेरिएशंस की कि इससे जो है स्पीशीज़ की जो सर्वाइवल है और फ्लरिशनेस है, कि सर्वाइवल मतलब बच सकते हैं एक्सट्रीम कंडीशन में, जिनकी जो अनफेवरेबल कंडीशंस हैं उसमें जो है वो आसानी से उग सकते हैं और फ्लरिश कर सकते हैं। तो इस कारण जो है डीएनए का रेप्लिकेशन ज़रूरी है, उसमें वेरिएशंस लाना ज़रूरी है, ठीक है। तो एग्जांपल आपके पास यहाँ पर बैक्टीरिया की भी दी हुई है कि बैक्टीरिया एक बच गया जो टेम्परेचर में रह सकता था, हाई टेम्परेचर में, बाकी जो है वो मर गए, लेकिन बैक्टीरिया बच गया, उससे क्या हुआ, वो बैक्टीरिया ने आगे अपनी पॉपुलेशन को बना दिया, ठीक है। तो इसके साथ ही हमारा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स का टॉपिक जो है वो कंप्लीट होता है। उसके बाद प्लांट्स में नहीं, वैसे तो सभी में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स में हमने पढ़ी है, बीच में प्लांट्स भी आ गए थे, ठीक है, बीच में सिंगल सेल्ड मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स भी आ गए थे। तो इस तरह से ये असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का टॉपिक हमारा यहाँ पर ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑफ प्लांट्स करेंगे, ठीक है। तो कोई भी प्रॉब्लम है आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Till then stay safe, take care of yourself and your family and study hard. Bye bye.